इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Wandering jew एक ऐसा प्लांट है जिसको हम किसी छोटे छोटे प्लांटर में लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में लगाओगे तो लगा हुआ बहुत ही सुंदर लगता है। और एक बार आप इसको अपने गार्डन में लगा लोगे तो सदा बना रहता है और इसका जो ग्रोइंग पीरियड है वो ज़्यादा समर ही रहता है। और सर्दियों में इसकी थोड़ी सी देखभाल करें तो ये सदा हमारे गार्डन में बना रहता है। तो इसी की बारे में आज हम बात करेंगे कि इसको हम सर्दियों में कैसे सेव करें Wandering jew को। तो हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस बहुत ही कलरफुल लीव्स वाले जो प्लांट है Wandering jew. तो इसका जो ग्रोथ का पीरियड है वो समर ही रहता है और इसकी ग्रोथ अभी भी वैसे थोड़ी थोड़ी हो रही है। और ये देखिए मेरे प्लांट पे आपको दिख ही रही होगी, इसके न्यू न्यू लीव्स भी आ रहे हैं, मगर सर्दी जैसे ही होती है और जो इसके पुराने लीव्स हैं वो सूखने लग जाते हैं। और ये देखिए मेरे प्लांट पे भी आपको दिख रहा होगा। तो इसको क्या करें कि ये देखिए इसकी जो पुरानी जो जड़ें होती हैं इसके साथ वो भी अभी कम कम दिख रही हैं, क्योंकि इसका जो सर्दी में इसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। सर्दी ये कम बर्दाश्त तो करेगा मगर इतनी इसको ग्रोथ भी नहीं होगी। तो क्या करें कि ये हमारा प्लांट जो है अगले सीज़न के लिए बच जाए और इसी तरीके से जो हमारी हैंगिंग बास्केट है वो बनी रहे। तो कुछ वही बात करूँगी आपसे कि मैं कैसे अपने जो प्लांट है इसको सेव करूँगी अगले सीज़न के लिए। एक दो महीने ही इसके लिए टफ है, जैसे दिसंबर और और जनवरी। तो फरवरी एंडिंग में थोड़ा सा मौसम ठीक होने लगता है तो फिर ये न्यू ग्रोथ पे आ जाता है। तो दो महीने जैसे दिसंबर एंड नवंबर अभी एंडिंग है और दिसंबर आने वाला है। दिसंबर जनवरी में थोड़ा सा इसको हम सेव करेंगे जब बहुत सर्दी पड़ती है तो ये फिर ये प्लांट हमारे पास बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेगा आने वाले सीज़न में। तो पहले बात क्या कि क्या करना है आपने इसको कि इसको आपने जहाँ ओपन एरिया में रखा है तो आप इसको ऐसी जगह रख सकते हैं कि जहाँ इस पर जो कोहरा होता है या धुंध होती है, जो ओस पड़ती है रात को, तो उससे ये बचा रहे। तो आप इसको कैसे ऐसी जगह रख सकते हैं। अगर आपके पास कोई बड़ा पेड़ है तो उसके उसकी छाया में आप इसको रख सकती हैं जहाँ इसको जो है दिन में धूप भी लगे और रात को जो कोहरा होता है वो इस पर डायरेक्ट ना पड़े, तो आपका जो प्लांट है वो सर्दियों में सेव हो जाएगा। तो अगर आपके पास बड़ा पेड़ नहीं है तो आप किसी बरामदे में आप इसको रख सकते हैं।
जहाँ इसको अच्छी लाइट और धूप भी मिलेगी दिन में और रात को जो कोहरा होता है वो इस पर ना पड़ेगा तो आपका जो प्लांट है वो सेफ हो जाएगा। और दूसरी बात ये है कि जब जैसे जैसे गर्मियों का प्लांट है तो गर्मी में हम इसको जो है पानी डेली ही देते हैं। पानी इसको अब भी देना है, बिना पानी तो ये अभी भी नहीं रहेगा, मगर पानी की जो क्वांटिटी है थोड़ी सी कम करनी है। जहाँ जैसे आप गर्मियों में डेली पानी देते हैं तो इसको डेली पानी नहीं देना है। आप मिट्टी को बिल्कुल चेक करना है कि थोड़ी सी ड्राई हो जाए ऊपर वाली लेयर तो फिर आप इसको पानी दीजिए। तो साथ में जो इसकी जो न्यू न्यू थोड़ी थोड़ी जो ग्रोथ है वो होती रहेगी। अगर पानी आप बिल्कुल ही देना बंद कर दोगे तो जो ग्रोथ है वो प्लांट की रुक जाती है। क्योंकि मैंने भी अपने प्लांट को जो आप देख रहे हो इसको कुछ दिन मैंने पानी नहीं दिया तो ये सूखने लग गया था। तो जैसे ही मैंने इसको थोड़ा सा पानी, जैसे अभी मैं इसको तीन चार दिन के बाद थोड़ा सा पानी दे देती हूँ तो इसकी जो न्यू न्यू लीव्स हैं वो आने लग गई हैं। तो इस तरीके से आपने इसको थोड़ा थोड़ा जो है पानी भी देते रहना है और जो फर्टिलाइज़र है, फर्टिलाइज़र आपने इसको अभी बिल्कुल भी नहीं देना है क्योंकि इसकी ग्रोथ का भी पीरियड थोड़ा सा कम है। तो फर्टिलाइज़र आपने इसको अभी कुछ भी नहीं देना है सर्दियों में, फर्टिलाइज़र आप इसको फरवरी में दे सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पहले इस हैंगिंग बास्केट को जो है झूले के साथ में लटकाया हुआ था, तो जो ओपन एरिया में लगा हुआ है लॉन में, तो अभी मैं उसको इस हैंगिंग बास्केट को Wandering jew की जो मेरे पास हैंगिंग बास्केट है उसको मैं वहाँ से उठा के, जो मेरे पास अमरूद का बड़ा पेड़ है लॉन में ही लगा हुआ है, उसके साथ मैंने अपनी जितनी भी समर वाली हैंगिंग बास्केट है, समर वाले जो प्लांट है, तो सभी को मैंने जो है अमरूद के पेड़ के साथ ऐसे ही उसकी छाया में लटकाया हुआ है, क्योंकि इनको दिन में जो है अच्छी रोशनी और जितनी भी धूप है वो मिलती है और रात में जो ठंड का जो कोहरे का जो असर है इन प्लांटों पे नहीं होता है और जो मेरे प्लांट हैं वो सेव हो जाएंगे। तो आप भी ऐसा ही कर सकते हैं। Thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और इसी तरीके से आप जो है अपने Wandering jew के प्लांट को सेव कीजिए। और फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।